दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे the sign of four. जी हाँ, ये आपके महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के class 12 के सिलेबस में है। तो दोस्तों इसे हम स्टार्ट करेंगे कुछ देर बाद, एक या दो मिनट बाद। पहले आप सुन लीजिए जो मैं कह रहा हूँ अच्छे से। तो दोस्तों मैंने महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के class 12 के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर रखा है। जी हाँ, अगर आपने अब तक उन सभी चैप्टर के वीडियोस नहीं देखे तो ऊपर एक आई बटन होगा, आप स्क्रीन में टैप करें, वो आई बटन आ जाएगा। आप उस आई बटन में क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। और हाँ दोस्तों, प्रोज सेक्शन कंप्लीट है, पोएट्री सेक्शन कंप्लीट है और ड्रामा सेक्शन कंप्लीट हो गया। और इसके बाद दोस्तों मैं राइटिंग स्किल को कंप्लीट करूंगा। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर Subscribe करें, क्योंकि जब मैं वीडियो बनाऊंगा राइटिंग स्किल्स के ऊपर तो वो आपके पास पहुंच जाएगा। और भी बहुत सारी चीज़ें मैं मुझे आपको बताना है, आपके इंग्लिश के सजेशन भी बताना है मुझे, और पेपर पैटर्न को और अच्छे से मैं डिस्कस करूंगा। तो आप चैनल को ज़रूर Subscribe करें। तो चलिए अब आते हैं इस चैप्टर में, यानी कि the sign of four. तो बस अभी स्टार्ट करूंगा, उससे पहले दोस्तों एक चीज़ बताना ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये आप नहीं सुनिएगा और यदि मैं इस चीज़ को नहीं बताऊं तो चैप्टर समझने में बहुत ही मुश्किल होगा। तो दोस्तों ये एक नॉवेल है और इस नॉवेल के अंदर कुल मिलाकर है आपका 12 चैप्टर। जी हाँ, 12 चैप्टर है। एक और चैप्टर है दोस्तों आपके सिलेबस में जिसका नाम है around the world in 80 days. तो इसमें टोटल 37 चैप्टर्स थे और उसमें से आपके सिलेबस में था 33 से लेकर 37 तक, सॉरी 34 से लेकर 37 तक। तो ये जो the sign of four है ना दोस्तों, इसका टोटल चैप्टर है 12, लेकिन आपके सिलेबस में है सिर्फ और सिर्फ दो चैप्टर। जी हाँ, चैप्टर 2 और चैप्टर 3। तो मैं अगर आपको सिर्फ चैप्टर 2 या चैप्टर 3 से बताऊँ ना तो वो हो जाएगा मिडल से बताना, यानी कि मैं बीच से आपको बताऊंगा। हालांकि आपके सिलेबस में यही है, लेकिन दोस्तों आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, इस वीडियो में मैं आपको पूरे 12 चैप्टर का summary बताऊंगा। जी हाँ, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, 15 से 16 मिनट का वीडियो होगा, पूरा summary आपको बता दूंगा। बस इस वीडियो को देखने के बाद वो वीडियो कल आ जाएगा, आप ऊपर आई बटन पे चेक करें, शायद तब तक बन भी गया होगा। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को देख ले, पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। आपने जो स्कूल में अब तक नहीं पढ़ा वो मैं आपको सिर्फ दो वीडियोस में पढ़ा दूंगा। तो उस वीडियो को आप देख लेना, पहले इस वीडियो को अब आप देख लो। तो दोस्तों पूरा 12 चैप्टर की summary हम स्टार्ट करते हैं, घबराइए मत, बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं characters को, क्योंकि अगर हम characters को डिस्कस नहीं करेंगे तो ये कहानी भी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इस कहानी में बहुत सारे characters हैं। तो दोस्तों प्रोटैगनिस्ट यानी कि इस कहानी का मेन कैरेक्टर है शेरलॉक होम्स, आपने इनका नाम सुना होगा। तो दोस्तों ये एक डिटेक्टिव है और इनका एक दोस्त है डॉक्टर जॉन वॉटसन। आप इस कहानी में पढ़ेंगे इन दोनों की जुगलबंदी। जी हाँ, इन दोनों की दोस्ती बहुत ही अच्छी है। तो दोस्तों ये तो हो गए दो दोस्त। अब यहाँ पर है दोस्तों एक कैप्टन आर्थर कैप्टन आर्थर मॉस्टन, और इसकी एक बेटी है जिसका नाम है मिस मैरी मॉस्टन। आगे जाकर दोस्तों जॉन वाटसन और इस मैरी मॉटसन का क्या होता है दोस्तों, इन दोनों में मीन्स जुगलबंदी हो जाता है, मतलब कि दोनों का शादी हो जाता है, ये दोनों एक दूसरे से प्यार करेंगे आगे कहानी में। अब दोस्तों इनके एक दोस्त है, यानी कि कैप्टन मॉस्टन के एक दोस्त है, बहुत ही अच्छे दोस्त है, जिनका नाम है मेजर शुल्टो। शुल्टो कहिए या शॉल्टो, बात एक ही हुआ, तो हम इसे कहेंगे सॉल्टो। इस मेजर का दो बेटा है, एक का नाम है थॉडस, दूसरे का नाम है बार्थलोमियम। मेरे प्रोनाउंसिएशन में शायद थोड़ा गलती हो जाए, लेकिन दोस्तों मैंने यहाँ स्पेलिंग तो लिख दिया है ना, तो आप स्पेलिंग पढ़ो और मेरे नैरेशन को सुनते रहो। दोस्तों यहाँ पर एक इंस्पेक्टर है, यानी कि एक पुलिस है, जिसका नाम है जॉन। बस यहाँ पर अब आखिरी दो कैरेक्टर है, एक का नाम है जोनाथन स्मॉल। इसका दोस्तों एक पाँव लकड़ी का है, जी हाँ, इसका एक लेग वुड का है, और इसका एक फ्रेंड है जिसका नाम है टोंगा। तो दोस्तों ये सभी कैरेक्टर्स थे, मुझे उम्मीद है कि आपको कैरेक्टर अच्छे से समझ में आ गया। मैं आपको कहूँगा कि एक बार आप कैरेक्टर को एक बार और रिवाइंड कर कर देख ले, तो वीडियो को बैक करें, एक बार देख ले। तो दोस्तों चलिए अब मौज करते हैं, मीन्स summary स्टार्ट करते हैं। तो 221 बी बेकर स्ट्रीट में शेरलॉक होम्स रहता है अपने फ्रेंड के साथ। जी रास्ते में नहीं रहता, इसका खुद का घर है, ये स्ट्रीट का नाम है, एड्रेस होता है ना, तो ये अपने फ्रेंड के साथ रहता है। अभी दोस्तों शेरलॉक होम्स के पास कोई भी जॉब नहीं है। अरे शेरलॉक भी बोलूँ, होम्स भी बोलूँ, तो दोस्तों मैं इसे शेरलॉक कहूँगा। तो इसके पास अभी कोई भी जॉब नहीं है, तो ये अभी अपने फ्लैट में बैठकर कोकीन का इंजेक्शन ले रहा है और यहाँ पर वाटसन ये सभी देखकर बहुत ही परेशान है। तो दोस्तों अब अचानक से इस घर में एंट्री होती है मैरी का। ये इस घर में नहीं रहती, ये कहीं और रहती है, ये अभी इस घर में आई है। तो ये इस घर में आने के बाद शेरलॉक को कहती है कि अच्छा यहाँ पर मैरी को किसने भेजा वो आपको जानना ज़रूरी है। नहीं, इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। अगर मैंने इस वीडियो में बता दिया तो आप दूसरे वीडियो को नहीं देखोगे, उनका नाम मैं दूसरे वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों ये लड़की यहाँ पर आई है और ये लड़की यहाँ पर आने के बाद शेरलॉक होम्स को कहती है कि 10 साल पहले यानी कि 1878 में इसके फादर लंदन आए थे। अब दोस्तों यहाँ पर बात ये उठती है कि इसके फादर कहाँ थे जो लंदन आए, मीन्स इसके फादर पहले कहाँ थे। तो दोस्तों इस मैरी के फादर ना कैंडिडेट थे ब्रिटिश आर्मी के। जी हाँ, ये ब्रिटिश आर्मी के एक मेंबर थे और इनका काम था इंडिया में, यानी कि ये ब्रिटिश आर्मी के मेंबर थे और ये इंडिया में रहते थे। और 10 साल पहले ये आए थे लंदन। तो लंदन आने के बाद इन्होंने अपनी बेटी मैरी को एक लेटर लिखा और लेटर में इन्होंने अपनी बेटी को लंदन के उस जगह पर बुलाया जहां पर ये रहती, रहते थे।
तो जैसे ही बेटी वहाँ पर पहुँचती है तब ये देखती है कि इसके फादर वहाँ नहीं है। और अब मैरी आगे शेरलॉक होम्स को ये भी बताती है कि इनके फादर के एक दोस्त थे जिनका नाम था मेजर सॉल्टो। तो ये जो मेजर सॉल्टो है ना, ये इनके फादर के दोस्त थे और ये दोनों साथ में काम करते थे। तो ये मेजर सॉल्टो भी इंडिया से अपने घर आए। तो जैसे ही ये इंडिया से अपने घर आते हैं ना, तब ये लड़की यानी कि मैरी जाती है इनके पास अपने खुद के फादर के बारे में पूछने। तो जब मैरी पहुंचती है इनके घर तो ये देखती है कि ये भी अपने घर में नहीं है। जी हाँ, कैप्टन आर्थर मॉस्टन और ये मेजर, ये दोनों गायब है। तो दोस्तों आज का डेट है 17/11/1887, यानी कि अभी जो मैरी यहाँ पर आई है ना, तो अभी का डेट ये है। तो ये मैरी एक लेटर अपने साथ लेकर आई है। जी हाँ, इसके पास एक लेटर है। अब ये लेटर देती है शेरलॉक होम्स को। तो इस लेटर में लिखा हुआ है, मिस मैरी तुम्हारे साथ बहुत गलत हो रहा है और मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ और मुझे तुम्हारे फादर के बारे में पता है। तो अगर तुम अपने फादर के बारे में जानना चाहती हो ना, तो आज शाम में लीसियम थिएटर आ जाना और अगर तुम्हें डर लगे तो तुम अपने साथ दो लोगों को लेकर आ सकती हो। फिर से मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये सभी चीज़ें लेटर में लिखा हुआ है जो लेटर मैरी को मिला था और वही लेटर मैरी ने यहाँ पर शेरलॉक होम्स को दिया। तो दोस्तों अब यहाँ से ये तीनों इसी दिन के शाम में जाते हैं। जी हाँ, ये दोनों, ये तीनों निकलते हैं। ये तीनों अब जा रहे हैं लीसियम थिएटर। तो दोस्तों रास्ते में ये मैरी एक पेपर देती है शेरलॉक होम्स को और मैरी कहती है कि मुझे ये पेपर मेरे पिता यानी कि कैप्टन आर्थर मॉस्टन के डेस्क में यानी कि उनके बेंच में मिला। तो यहाँ पर अब शेरलॉक होम्स इस लेटर को खोलते हैं और पढ़ते हैं। तो दोस्तों इस लेटर में लिखा हुआ था sign of four और चार लोगों का नाम था। एक था जॉनथन स्मॉल, दूसरा नाम था मोमिन सिंह, तीसरा नाम था अब्दुल्ला खान, चौथा नाम था अकबर। तो जैसे ही ये तीनों पहुंचते हैं थिएटर के पास, इन्हें यहाँ पर पिकअप करने के लिए आता है घोड़ा गाड़ी। जी हाँ, ये घोड़ा गाड़ी में अब बैठते हैं और दोस्तों ये गाड़ी इन्हें लेकर आते हैं थियोडोस सॉल्टो के घर। जी हाँ, थियोडोस सॉल्टो के घर। तो थियोडोस सॉल्टो के घर अब ये सभी पहुँच चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों ये थियोडोस कहता है कि मैरी के फादर और इसके फादर यानी कि कैप्टन आर्थर मॉस्टन और मेजर सॉल्टो, ये दोनों मर चुके हैं इंडिया में। अब यहाँ पर थियोडोस ये बताता है कि मेरे और तुम्हारे पिता को ना ख़जाना मिला था आगरा में, तो मेरे पिता ने क्या किया, उन्होंने पूरा ख़जाना अपने ही हड़प लिया, तुम्हारे पिता को कुछ नहीं दिया। यानी कि मेजर सॉल्टो ने पूरा ख़जाना खुद ही ले लिया, उन्होंने कैप्टन आर्थर मॉस्टन को कुछ भी नहीं दिया। तो जब तुम्हारे पिता मेरे पिता के पास गए थे यानी कि जब कैप्टन आर्थर मॉस्टन गए थे मेजर सॉल्टो के पास अपना हिस्सा लेने के लिए, तब मेजर सॉल्टो ने उन्हें हिस्सा नहीं दिया, तो इसलिए इन्हें हार्ट अटैक आ गया और ये वहीं पर मर गए। तो दोस्तों जैसे ही ये बात मैरी सुनती है ना, तब ये रोने लगती है। जी हाँ, ये ज़ोर ज़ोर से रोती है। तो अब वाटसन यहाँ पर कहता है कि थियोडोस तुम्हारे पिता ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। तो दोस्तों अब थियोडोस कहता है, एक दिन मेरे पिता मेजर सॉल्टो को इंडिया से एक लेटर आया था और जैसे ही उन्हें वो लेटर मिला ना, उस दिन से वो बहुत ही परेशान थे और वो बहुत ही टेंस्ड थे और उसके बाद उनकी तबीयत भी ख़राब हो गई थी और वो हर बार बड़बड़ाते रहते थे वुडन लेग के बारे में, यानी कि एक इंसान है जिसका लेग है लकड़ी का। फिर एक दिन मेरे पिता ने यानी कि मेजर सॉल्टो ने अपने दोनों बेटों को बुलाया, थैडस को भी और बार्थोलोमियम को भी। तो दोस्तों ये दोनों जाते हैं अपने पिता के पास। तो ये यहाँ पर आकर देखते हैं कि इनके पिता यहाँ पर है। तो दोस्तों अब यहाँ पर मेजर सॉल्टो अपने दोनों बेटों को बताते हैं ख़जाना के बारे में। तो दोस्तों जैसे ही ये बताएंगे ख़जाना का प्लेस ना, तो इतने में ही यहाँ विंडो के पास एक बियर्डेड मैन आता है। तो ये दोनों बेटे जाते हैं विंडो के पास। तो यहाँ पर ये जैसे पहुँचे ये बियर्डेड मैन भाग गया और अब ये फिर रिटर्न आते हैं अपने पापा के पास। तो ये देखते हैं कि इनके फादर मर चुके हैं। जी हाँ, फादर मर गए। अगले दिन इन दोनों भाइयों को एक पेपर मिलता है और इस पेपर में लिखा हुआ है the sign of four. तो ये हो गई पास्ट की बात। तो अब हम आ जाते हैं फिर से प्रेजेंट में। तो दोस्तों अब थियोडोस मैरी को रीज़न बताता है कि इसने यहाँ पर मैरी को क्यों बुलाया। तो थियोडोस मैरी को कहता है कि मेरे जो भाई है ना बार्थोलोमियम, उसने ख़जाना ढूंढ लिया है, तो हमें जल्द ही उसके पास जाना होगा ताकि तुम्हें भी ख़जाना मिल सके और मुझे भी। और मुझे डर है कि अगर हम वहाँ नहीं गए उसके पास ना, तो वो लालच में आकर पूरा ख़जाना खुद ही ना लूट ले। तो दोस्तों यहाँ से ये चारों यानी कि वाटसन, शेरलॉक होम्स, ये लड़की और ये क्या नाम है इसका थुडोस, ये चारों जाते हैं इसके पास। किसके पास? बार्थोलोमियम के पास। तो अब ये सभी लोग पहुंच चुके हैं बार्थोलोमियम के घर। बार्थोलोमियम का सर्वेंट दरवाज़ा खोलता है और कहता है कि बार्थोलोमियम ने अपने आप को घर में यानी कि अपने रूम में लॉक कर कर रखा है। तो अब ये चारों जाते हैं इसके रूम में। तो दोस्तों जैसे ही ये रूम में आते हैं, ये गेट खोलते हैं तो देखते हैं कि बार्थोलोमियम मरा पड़ा है। जी हाँ, ये मर गया और ये अभी अपने स्टडी चेयर में है और ये मर चुका है। अब दोस्तों अचानक से यहाँ पर आ जाते हैं इंस्पेक्टर जॉन। जी हाँ, ये पुलिस यहाँ पर आ गया और इसने गिरफ्तार कर लिया थियोडोस को। क्यों? क्योंकि इसे लग रहा है कि थियोडोस ने अपने भाई को मारा है, तो इसने थियोडोस को अरेस्ट कर लिया। यहाँ पर शेरलॉक होम्स और वाटसन कहते हैं कि अरे ये कैसे मार सकता है, ये तो हमारे साथ था। लेकिन इंस्पेक्टर जॉन को ये लग रहा है कि लालच में आकर थियोडोस ने अपने भाई बार्थोलोमियम को मार दिया। तो दोस्तों यहाँ पर इंस्पेक्टर जॉन थियोडोस को लेकर चले जाता है, लेकिन शेरलॉक होम्स थियोडोस को प्रॉमिस करता है कि तुम घबराओ मत, मैं असल आरोपी को लेकर आऊँगा और मैं तुम्हें छुड़वा लूँगा। तो दोस्तों अब यहाँ से पुलिस थियोडोस को लेकर चला गया। तो अब यहाँ पर शेरलॉक होम्स इस रूम की जांच करता है और इसे पता चलता है कि यहाँ पर दोस्तों कोलेस्ट्रॉल है। जी हाँ, यहाँ पर कोलेस्ट्रॉल गिरा हुआ है और दोस्तों यहाँ पर आसपास पाँव के निशान भी है। तो ये तो खोजा शेरलॉक होम्स ने। अब अचानक से ये जो वाटसन है ना, इसे भी एक पैरों के निशान दिखाई देती है और दोस्तों ये पैरों के निशान बहुत ही अजीब है। शेरलॉक होम्स कहता है कि यहाँ पर एक बंदा नहीं आया था, यहाँ पर शायद आरोपी आया होगा और ये जो अजीब सा पैरों के निशान है ना, ये ज़रूर इस आरोपी का दोस्त का होगा। तो दोस्तों बहरहाल अब ये शेरलॉक वाटसन को कहता है कि तुम जाओ घर और तुम मतलब तुम मैरी को ले जाओ और उसके घर छोड़ दो और घर मैरी को छोड़ने के बाद तुम जाना बेकर स्ट्रीट, यानी कि दोस्तों जहाँ शेरलॉक होम्स और वाटसन रहते थे। शेरलॉक कहता है कि तुम जैसे ही मैरी को छोड़ दोगे उसके बाद तुम जाना बेकर स्ट्रीट और बेकर स्ट्रीट में जो हमारा घर है ना, उसके बगल में एक और घर है, यानी कि हमारा पड़ोसी, वहाँ पर एक कुत्ता होगा जिसका नाम है टॉबी, तो तुम उस कुत्ते को लेकर आना। तो दोस्तों वाटसन यहाँ से चला गया और शेरलॉक होम्स को दोस्तों यहाँ पर पता चल गया कि वाटसन प्यार करता है इस लेडी से, यानी कि वाटसन मैरी से प्यार करता है। इस बात का अनुभव यहाँ पर शेरलॉक होम्स को हो गया। तो अब टॉबी को लेकर वाटसन आ जाता है फिर से यहाँ पर। तो अब जैसे ही वाटसन यहाँ पर टॉबी को लेकर आया, अब दोस्तों शेरलॉक होम्स कहता है कि मैंने इस पैरों की निशान के बारे में पता लगा लिया, मैंने एक बुक में पढ़ा था कि ये पैरों के निशान होते हैं वो लोग के जो अंडमान में रहते हैं, यानी कि कोई एक बंदा है जो अंडमान में रहता है उसी के ये पैरों के निशान है। अब शेरलॉक होम्स टॉबी को इस कोलेस्ट्रॉल की खुशबू सुंघाता है। तो जैसे ही ये कुत्ता इसकी खुशबू सूंघता है तब ये जाता है, यानी कि ये यहाँ से भागता है और शेरलॉक होम्स और वाटसन ये दोनों इस कुत्ते के पीछे भागते हैं। तो दोस्तों ये कुत्ता आकर रुकता है थेम्स रिवर के पास। तो अब यहाँ पर शेरलॉक होम्स अपना दिमाग लगाता है और कहता है कि ज़रूर आरोपी यहाँ से बोट में, क्योंकि ये नदी है दोस्तों, यहाँ से कैसे भागेगा, बोट में भागेगा। तो ये शेरलॉक होम्स कहता है कि ज़रूर आरोपी यहाँ से नाव में भागा है। तो आसपास यानी कि इस रिवर के आसपास के लोगों से पूछते हैं शेरलॉक होम्स और वाटसन। तो दोस्तों अचानक से यहाँ पर एक लेडी आती है और ये इन दोनों को बताती है कि हाँ हाँ एक बंदा आया था और वो एक स्टीम बोट को लेकर गया है और वो मेरे पति को भी लेकर गया है, और जो बंदा मेरे पति के पास आया था ना, उसके पैर लकड़ी के थे। अब यहाँ से दोस्तों शेरलॉक होम्स और वाटसन जाते हैं वापस बेकर स्ट्रीट, और बेकर स्ट्रीट में आने के बाद शेरलॉक होम्स कुछ बच्चों से मुलाकात करता है और उन्हें कुछ पैसे देता है और कहता है कि अगर तुम्हें कहीं पर भी स्टीम बोट नज़र आए तो हमें बताना।
अब दोस्तों शेरलॉक होम्स इंस्पेक्टर जॉन को अपने घर बुलाता है और जिस वक्त जॉन आता है ना, उस वक्त घर में सिर्फ वाटसन होता है। मतलब कि दोस्तों अभी घर में सिर्फ और सिर्फ ये जॉन है और वाटसन है, यहाँ पर शेरलॉक होम्स नहीं है। अब दोस्तों अचानक से इस घर में आता है एक बूढ़ा इंसान। अब ये बूढ़ा इंसान कहता है कि मैंने उस बोट का पता लगा लिया। अब दोस्तों ये बूढ़ा इंसान अपना दाढ़ी और अपना चश्मा खोलता है और हमें यहाँ पर पता चलता है कि ये बुढ़ा कोई और नहीं, ये शेरलॉक होम्स है। जी हाँ, ये इसने अपना मेकअप किया था, ये वैसे ही मजाक कर रहा था। तो ये बुढ़ा था शेरलॉक होम्स। शेरलॉक होम्स कहता है कि ऑरोरा को रखा गया है एक शिप यार्ड में और आज शाम जोनाथन और उसके दोस्त इस शिप को लेकर भागेंगे, लेकिन घबराओ मत, मैंने एक बंदा तैनात कर दिया है, जैसे ही वो भागेंगे ना तो मेरा बंदा हमें सिग्नल दे देगा। तो अब यहाँ पर शेरलॉक होम्स इंस्पेक्टर को कहता है कि हमें एक बहुत ही तेज़ नाव चाहिए। तो अब रात का समय है, ऑरोरा को शिप यार्ड से बाहर निकाला जाता है। जोनाथन स्मॉल और उसके जितने भी दोस्त हैं ना, वो दौड़ कर भाग रहे हैं। क्यों? क्योंकि शेरलॉक होम्स और इसके साथ जो जो बंदे हैं ना, वो सभी इनका पीछा कर रहे थे। जी हाँ, तो दोस्तों यहाँ पर एक बंदा है टोंगा। तो ये जो टोंगा है ना, ये अपने हथियार से वार करता है। तो अब ये जो वाटसन है ये क्या करता है, ये गोली चलाता है, ये गोली आकर लगता है टोंगा को और ये टोंगा हो गया टोंगा, मीन्स ये टोंगा पानी में गिरकर मर गया। तो अब ये नाव नदी के किनारे लगता है और दोस्तों जैसे ही यहाँ पर नाव लगा ना, जोनाथन इस खजाने को छोड़ता है और दौड़ कर भागता है। जी हाँ, ये भागने लगता है, लेकिन क्योंकि इसका एक पाँव वुड का है यानी कि लकड़ी का है, इसलिए ये पकड़ा गया। शेरलॉक होम्स ने इसे पकड़ लिया। पकड़ने के बाद शेरलॉक होम्स लेकर जाता है इसे बेकर स्ट्रीट। अब बेकर स्ट्रीट में यहाँ पर मैरी भी आती है। तो दोस्तों अब जोनाथन अपना मुंह खोलता है और कहता है कि जब मैं इंग्लैंड गया था ना, तब ब्रिटिश आर्मी में मैं था, तो उस समय एक क्रोकोडाइल ने मेरे पाँव को खा लिया था, इसलिए मेरा जॉब लग गया था एक गार्ड के तौर पर। मैं आगरा का गार्ड बन गया था। तो एक दिन तीन भारतीय मेरे पास आए और उन्होंने मेरे गले में चाकू रखा, तो वो खजाना लूट कर चले गए और मेरे ऊपर इल्ज़ाम लग गया। इल्ज़ाम लगने के बाद मैं अंडमान के जेल में था, तो वहाँ पर मैंने देखा कैप्टन को और सॉल्टो को, तो उन दोनों को मैंने ख़जाने के बारे में बता दिया। तो अब उन दोनों ने उस ख़जाने को ले लिया, लेकिन यहाँ पर जो सॉल्टो है ना, उन्होंने कैप्टन को ख़जाना नहीं दिया, इसलिए कैप्टन को हार्ट अटैक आ गया और वो मर गया। लेकिन जब कैप्टन सॉल्टो के साथ था ना, तब कैप्टन ने सॉल्टो को कहा था कि मुझे यानी कि जोनाथन ख़जाना दे दो, लेकिन ख़जाना इस जोनाथन को भी नहीं मिला। तो दोस्तों अब हम आ जाते हैं ख़जाने के ऊपर। तो ये जो ख़जाना है ना दोस्तों, ये अब दे दिया जाता है मैरी को। तो ये ख़जाना हो गया मैरी का, लेकिन अब वाटसन इस ख़जाने को खोलता है तो डब्बे में कुछ नहीं मिलता। जी हाँ, पूरा कहानी बेकार, डब्बे में कुछ नहीं था।
जोनाथन अब बताता है कि ख़जाने को तो मैंने नदी में ही फेंक दिया, क्योंकि अगर ये मेरा नहीं तो ये किसी का नहीं हो सकता। तो दोस्तों अब यहाँ से ये जोनाथन जेल में चले गया और यहाँ पर वाटसन इस मैरी को प्रपोज़ करता है, मैरी एक्सेप्ट कर लेती है और कहानी यहीं पर ख़त्म। तो ये हो गया वीडियो ख़त्म। और हाँ दोस्तों, एक और वीडियो आएगा, वो बहुत ही छोटा सा आएगा, दो मिनट का, दो मिनट नहीं पाँच मिनट लग जाएगा उसमें। तो उस वीडियो में जो आपके सिलेबस में मैं आपको बता दूंगा। मुझे पता है दोस्तों शायद आपको मन नहीं करता होगा, और यदि आपने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो मुबारक हो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस वीडियो को ओपन किया होगा, लेकिन शायद ही कोई कोई होगा जिसने यहाँ तक देखा है। तो मुझे उम्मीद है कि आप क्लास में टॉप करोगे। तो अब जाओ उस वीडियो को देखो।